हेलो एवरीवन, मैं हूं तरुण और आप देख रहे हैं tarun's Space। और हम आज बात करने वाले हैं ipad 9th generation के बारे में। उसके क्या प्लस पॉइंट्स हैं, क्या माइनस पॉइंट्स हैं, वो सारे बताएंगे। साथ ही साथ जानेंगे ipad के कंपैरिजन में एंड्रॉइड में कोई टैबलेट आ सकता है क्या, तो सारी बातों को शुरू कर लेते हैं। बट उससे पहले आज दीपावली है तो सभी को ढेर सारी दीपावली की शुभकामनाएं मेरी तरफ से। तो सबसे पहले प्लस पॉइंट्स की बात कर ले, डिस्प्ले इसका 10.2 इंचेस का आपको मिल जाता है, जो कि एच डी प्लस प्लस मान सकते हैं। तो डिस्प्ले काफी अच्छी मिल जाती है यहाँ पे। बट डिस्प्ले में एक गौर करने वाली बात होगी कि आपको 60 हर्ट्ज का पैनल ही मिलता है, बट वो काफ़ी स्मूथ है। तो जो ipad OS है उसका एनिमेशन काफ़ी स्मूथ रहता है, तो वहाँ पे आपको लैग फील नहीं होगा। बट अगर आप किसी फ़ोन से कंपेयर करने जाओगे 30-40 हज़ार के, तो फिर वो थोड़ा सा रिफ्रेश रेट वाली फील आएगी। अदरवाइज एनिमेशन काफ़ी स्मूथ है एप्पल का, जैसा कि आप सभी जानते ही हैं, तो एनिमेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। तो डिस्प्ले को मैं यहाँ पे थम्स अप दूंगा, 30,000 के अंदर ठीक ठाक सा डिस्प्ले है आपके पास। और जो दूसरी सबसे अच्छी चीज़ है वो है इसका प्रोसेसर, जो कि आपको मिल जाता है एप्पल ए थर्टीन बायोनिक। मतलब अ, अगर ये प्रोसेसर हटा दे तो ये एकदम कबाड़ हो जाएगा। यहाँ पे आपको 1500 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है, तो इंडोर के लिए तो अमेजिंग हो जाता है, मतलब 500 निट्स काफी ज्यादा है। और आउटडोर के लिए भी आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। बहुत ज्यादा सनलाइट हार्श होगी वहां, थोड़ा बहुत आपको डिस्टर्ब हो सकता है, अदरवाइज बाहर भी आराम से आप आउटडोर्स पे यूज कर सकते हैं इसको। देखिए बैटरी तो एप्पल बताता नहीं है, बट हम बता देते हैं आपको। तो आठ हज़ार पाँच सौ सत्तावन एम एच की मिलती है, तो काफ़ी सही है। साढ़े आठ हज़ार एम एच की बैटरी काफ़ी सही है इस टैबलेट को पावर करने के लिए। और जो एक अच्छी चीज़ मिल जाती है, ipad OS 15 यहाँ पे मिल जाता है लेटेस्ट आपको, ऐसा नहीं है कि पुराना वाला दे रहे हैं। कैमरे इसके डिसेंट इनफ है, अच्छे से आप वीडियो कॉल वगैरह कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है आपको। डॉक्यूमेंट्स वगैरह की फोटो अगर क्लिक करना चाहते हो तो वो भी काफ़ी अच्छा है। फ्रंट वाला 12 मेगापिक्सल का मिल जाता है, तो वहां पे आपको कोई इश्यूज नहीं होंगे। अब अगर कॉन्स की बात करें तो इसमें ढेर सारे हैं, बट उससे पहले बात कर लेते हैं कि क्यों ये जो है टैबलेट बहुत अच्छा बन जाता है इकतीस हजार रुपए के प्राइस पॉइंट पे। तो जो इसका प्रोसेसिंग पावर है वो बहुत ज्यादा है और ये बहुत कुछ करने के कैपेबल है, क्योंकि अगर गीक बेंच की भी बात करें तो स्कोर आपको 6 लैक्स के ऊपर मिलता है, तो वो बहुत ही अमेजिंग बात हो जाती है। यहाँ पे आप यहाँ पे अगर गेमिंग करना चाहते हैं बीजीएमआई वगैरह, तो बहुत ही ऑसम चलने वाला है। उसके साथ ही साथ अगर आप यहाँ पे वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं तो वो काफ़ी अच्छी हो जाएगी, थंबनेल वगैरह काफ़ी अच्छी एडिट हो जाएंगे। तो जो मेन यूएसबी है, आप गेमिंग बहुत अच्छी कर सकते हैं यहाँ पे, साथ ही साथ आप एडिटिंग बहुत अच्छी कर सकते हो। 4K में अगर वीडियो वगैरह एडिट करते हो तो बहुत कम टाइम में और बिना किसी लैग के आप इसको यूज कर सकते हो वीडियो एडिट करने के लिए। आप अगर यूट्यूबर हो या फिर अगर आप Instagram वगैरह पे वीडियोस बनाते हो तो काफी अच्छा रहेगा आपको यहाँ। एंड फोटो एडिटिंग वगैरह भी काफी अच्छी कर सकते हो, बट उसमें कोई प्रोसेसर का इतना ज्यादा रोल नहीं है, बट डिस्प्ले काफी अच्छी है। और अगर आप एप्पल पेंसिल खरीदते हो साढ़े आठ हजार वाली पुरानी या फिर दस हजार वाली नई, तो आप स्केच वगैरह भी कर सकते हो। बट जो दो चीजें मुझे बेस्ट लगती हैं जिनकी वजह से आपको खरीदना चाहिए वो है gaming and second thing is video editing. अगर इन दोनों का काम है आपको और अगर आप कोई टैबलेट देख रहे हैं मार्केट में, तो ipad 9 जनरेशन से अच्छा टैबलेट कोई नहीं है, तीस हज़ार रुपए के आसपास कोई भी नहीं है। तो ये तो हो गई अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी बातें ipad के बारे में। अब इसकी कमियां मैं आपको गिनाना शुरू कर, तो आप देख लीजिएगा आपके अकॉर्डिंगली। बट मैं फिर से बोलूंगा, अगर आपका एडिटिंग का काम है या फिर आपको गेमिंग करनी है तो ipad 9th generation आप आंख बंद करके परचेज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो जो सबसे पहला माइनस पॉइंट है वो है यहाँ पे आपको डेडिकेटेड माइक्रो एसडी कार्ड का स्लॉट नहीं मिलता है। एंड अगर आपको ज्यादा मेमोरी चाहिए तो फिर बहुत महंगा एप्पल देता है, मतलब अगर दो सौ छप्पन जीबी वगैरह चाहिए तो साठ हजार के आसपास प्राइस चला जाता है इसका। अब सेकंड कॉन पे आते हैं, तो सेकंड कॉन इसका जो है, इसकी जो बॉडी है, जो डिजाइन है, वो यार 2021 के हिसाब से बहुत आउटडेटेड लगता है। इस टाइम पे मुझे लगता है कि अगर ये 2019 या 20 में भी आया होता तो तब भी एक बार चल जाता, बट 2021 अब खत्म हो रहा है, 2022 ही समझो इसको। इतने मोटे मोटे जो बेजल्स मिल रहे हैं वो कहीं से भी अच्छे नहीं है। हाँ वो अलग बात है कि आप गेमिंग वगैरह करते हो तो पकड़ वकड़ सकते हो, वो ठीक है, बट डिज़ाइन लैंग्वेज कहीं से भी आपको न्यूनेस प्रोवाइड नहीं करती है, क्योंकि अभी जो मिनी आ रहा है या फिर एयर आ रहा है या प्रो आ रहा है, वो अगर उस डिज़ाइन लैंग्वेज में इसको भी ले आते तो बहुत ही औसम हो जाने वाला था। बट क्या करें, एप्पल है, जो करता है वो करता है। तो एक और कॉन के बारे में बात कर लेते हैं। कुछ लोग के लिए बहुत बड़ा कॉन हो सकता है ये। अगर आप सोच रहे थे ये टैबलेट को परचेज करना, तो यहाँ पे कुछ ऐप्स का सपोर्ट भी आपको देखने को नहीं मिलने वाला है। लाइक आप व्हाट्सअप इस पर नहीं चला सकते हैं, तो ये बात ज़रूर ध्यान में रखें। अगर आप व्हाट्सअप वगैरह यूज़ करना चाहते हैं या अगर आप कोई और ऐप यूज़ करना चाहते थे तो एक बार यूट्यूब पे सर्च कर लें, कुछ ऐप्स को ये सपोर्ट नहीं करता है। कॉलिंग वगैरह तो नहीं होती है, अगर आप सोच रहे थे कि कॉलिंग वगैरह, तो कॉलिंग तो नहीं है, बट व्हाट्सअप भी सपोर्ट ये नहीं करता है और आप कहीं से भी इसमें इंस्टॉल वगैरह नहीं कर सकते हो थर्ड पार्टी या कुछ भी करके। तो व्हाट्सअप का अगर आपका यूज़ के सिनारियो था टैब के लिए तो वो यहाँ पे सपोर्टेबल नहीं है। तो ये एक मेजर कॉन हो जाता है। I don't know क्यों कर रखा है। बट एंड एक और बहुत बड़ी कमी है इसमें, वो ये है कि टाइप सी वाला चार्जिंग पोर्ट आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है, वो अपना लाइटनिंग ही बेच रहे हैं। और इस बात से मैं बहुत ज़्यादा नाराज़ हूँ और ये मुझे बहुत बड़ा कॉन लगता है, क्योंकि यहाँ पे जो मिनी लॉन्च किया गया है उसको टाइप सी पोर्ट मिल चुका है इस बार, तो कम से कम यार इसको भी दे देते। तो अगर कोई बंदा नहीं परचेज करना चाहता है एप्पल का आईफोन, वो नहीं यूज़ करता है, सिर्फ वो ipad यूज़ करना चाहता है, तो उसके लिए बहुत आसान हो जाता, ईजी हो जाता, वो अपना आराम से एक चार्जर से काम चला सकता था। बट ये यहाँ पे एक मेजर कॉन होने वाला है। और यहीं पे मैं अगर एक अच्छी बात भी बताऊं तो अच्छी चीज़ ये है कि आपको बॉक्स के अंदर केबल तो मिलती ही है ऑब्वियसली, बट 20 वाट का चार्जर भी साथ में एप्पल दे रहा है, तो वो एक अच्छी चीज़ है। तो थोड़ा बहुत ये कंपनसेट कर रहा है एप्पल, बट बात ये है कि अगर वो टूटेगी केबल तब तो आपको परचेज करनी पड़ेगी। दूसरी चीज़, अगर आप कहीं पे ट्रेवल कर रहे हैं तो आपको साथ में ये केबल तो कैरी करनी ही पड़ेगी लाइटनिंग वाली। अब इसको कौन तो नहीं बोलेंगे, बट मुझे एप्पल पेंसिल थोड़ी ज़्यादा महंगी लगती है, लाइक चार पाँच हज़ार तक समझ आता है, बट दस हज़ार की एप्पल पेंसिल काफ़ी महंगी है। फर्स्ट जनरेशन वाली साढ़े आठ हज़ार के आसपास है। अगर कोई इंसान मतलब लाइक ग्राफिक्स वगैरह के लिए परचेस करना चाहता है टैबलेट ये वाला, लाइक उसको आर्ट वर्क करने हैं, कुछ और ऐसा रिलेटेड काम है, तो उसको अलग से पे करने पड़ रहे हैं साढ़े आठ हज़ार मिनिमम और मैक्सिमम तो दस हज़ार रुपये अगर उसको लेटेस्ट वाली चाहिए तो। तो ये थोड़ा सा महंगा है। मैं कहता हूँ कि अगर सेपरेट बेच रहे हो ठीक है। iPad 9th अगर कोई खरीद रहा है या कोई दूसरा एप्पल का टैबलेट खरीद रहा है तो उसके साथ कॉम्बो में कम से कम इनको चार पाँच हज़ार रुपये की छूट दे देनी चाहिए इन पेंसिल्स पे। बट यार ये जो एप्पल कर रहा है ये मुझे थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा है। यहाँ पे सेपरेटली मुझे लगता है कि ठीक है आप दस हज़ार की बेच लो, फिर भी एक बार समझ आ रहा है, बट कॉम्बो में कम से कम थोड़ा सस्ता देना चाहिए तो लोगों को कन्वीनियंट हो जाता है ये चीज़। एक और चीज़ मैं ऐड करना भूल गया था, तो अगर आप ipad परचेज करते हैं एप्पल स्टोर से, लाइक जो ऑनलाइन उनका स्टोर है, तो वहाँ पे आपको फ्री में एनग्रेविंग का फीचर मिल जाता है जिसमें आप अपना नाम लिख सकते हो या फिर कुछ इमोजीज डाल सकते हो। ये कुछ कुछ चीज़ों में मिलता है। आईपॉड जो थ्री आ रहे हैं उनके साथ और कई एप्पल के प्रोडक्ट्स पे आपको फ्री में एनग्रेविंग मिलती है। आप वहां से अगर ऑर्डर करते हो तो वहां पे आप अपना नाम वगैरह एनग्रेव करा सकते हो। एंड इन द लास्ट आपको एक और दिक्कत फेस करनी पड़ सकती है डाटा वगैरह ट्रांसफर करने में। अगर आप एप्पल इकोसिस्टम का पार्ट नहीं है तो थोड़ी बहुत दिक्कत वहां पे आपको फेस करनी पड़ सकती है। ipad 9 जनरेशन क्यों अच्छा है? तो बैटरी बैकअप अच्छा है, उसका डिस्प्ले अच्छा है, उसका प्रोसेसर अच्छा है। और परचेज क्यों करना चाहिए? क्योंकि इस प्राइस पॉइंट पे कोई दूसरा टैबलेट आपको इतना अच्छा प्रोसेसर ऑफर नहीं करता है और इस प्रोसेसिंग पावर के साथ आप बहुत अच्छी वीडियो एडिटिंग और जो है यहाँ पे गेमिंग कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे ना बार-बार नेटफ्लिक्स या फिर कंटेंट कंज्यूम करने के लिए नहीं बता रहा हूँ कि ये टैबलेट अच्छा है कि नहीं अच्छा है। वो यार मतलब ना कंटेंट कंज्यूम करने के लिए मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि अगर इतना पैसा डालना है तो आप टीवी परचेज कर सकते हो या फिर दूसरे टैबलेट एंड्रॉइड के खरीद सकते हो जो कि आपको पंद्रह से बीस हजार रुपए की प्राइस पॉइंट पे मिल जाएंगे सैमसंग, वो भी ठीक ठाक से आपका कंटेंट कंज्यूम करने में काम चला देंगे। ये टैबलेट जिस चीज के लिए बना है वो है वीडियो एडिटिंग और गेमिंग। मैं बार बार ये बोल रहा हूं, तो आंख बंद करके आप खरीद सकते हो। अगर आप इन दोनों चीजों के लिए कोई टैबलेट देख रहे थे मार्केट में, आप बिना किसी सेकंड थॉट के आप इसको परचेज कर लो, कोई दिक्कत नहीं होने वाली। बात करें अगर एंड्रॉइड अल्टरनेटिव्स की, तो अगर किसी को एप्पल प्रोडक्ट चाहिए ही नहीं, उसको iPad ओएस नहीं यूज करना है, उसको एंड्रॉइड में ही रहना है, तो इसका बेस्ट अल्टरनेटिव क्या निकल के आता है? एम आई के ऑब्वियसली टैबलेट्स आने वाले हैं, वो थोड़े अच्छे हो सकते हैं। अब वो कब इंडिया में लॉन्च होंगे I don't know, but अभी के लिए इंडिया में जो इसका बेस्ट अल्टरनेटिव है वो है सैमसंग का tab S7 FE, जो कि आपको सैंतीस हजार से अड़तीस हजार रुपए के प्राइस पॉइंट पे अभी देखने को मिल रहा है अमेजोन वगैरह के ऊपर। साथ ही साथ कुछ डिस्काउंट्स आप यहाँ पे अवेल कर सकते हो अगर ऑफलाइन पता करते हो या फिर ऑनलाइन ही कुछ ऑफर आता है तो आपको एच डी एफ सी के साथ दो तीन हजार रुपए की छूट मिल सकती है। तो ये एक इसका बेस्ट अल्टरनेटिव बन जाता है यहाँ पे, क्योंकि ये थोड़ा बहुत आपका प्रोसेसिंग पावर इसमें अच्छी है, आपको स्नैपड्रैगन का 778 देखने को मिल जाता है। तो 778 के साथ आप काफी अच्छी प्रोसेसिंग पावर यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हो, थोड़ी बहुत गेमिंग कर सकते हो, वीडियो एडिटिंग भी ठीक ठाक सी करा देगा ये यहाँ पे, इतना कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी। बट अगर ipad से कंपेयर करने जाओगे तो उतनी ज़्यादा पावर तो नहीं है इसमें, बट यहाँ पे आपको लेटेस्ट डिज़ाइन देखने को मिलता है। यहाँ पे आप स्पीकर बहुत अच्छे देखने को मिलते हैं, तो अगर आप जो है कंटेंट कंज्यूम करोगे तो स्पीकर्स बहुत अच्छे हैं। Display similar type of display है और यहाँ पे हाँ पेंसिल का सपोर्ट आपको मिल जाएगा, साथ में फ्री मिलेगी, तो वो एक बात हो जाती है, आपको परचेज नहीं करनी पड़ेगी। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो प्लस पॉइंट्स हैं। एंड यहाँ पे आप मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हो, तो वो ऑप्शन भी आपको मिल जाता है। स्टोरेज आप यहाँ पे एक्सपेंड कर सकते हो। तो अगर कोई एंड्रॉयड टैबलेट देख रहा है तो आज की डेट में अगर चालीस हज़ार के अंदर कोई टैबलेट अच्छा है तो वो है S seven F E, जो कि आपको डिस्काउंट वगैरह के बाद पैंतीस के आसपास का पड़ सकता है। अगर आप थोड़ा सा डिस्काउंट के लिए हसल करोगे तो मिल जाएगा। एंड यहाँ पे फाइव जी वगैरह का सपोर्ट भी देखने को मिलता है सैमसंग वाले टैबलेट के साथ, बट वो कॉलिंग वाला मैं बोलूँगा टैबलेट मत ही परचेज करो, कौन ही कॉलिंग करता है। तो वाईफाई वेरिएंट की ही मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ। एंड एंड्रॉयड का ये बेस्ट टैबलेट है फोर्टी थाउजेंड के अंडर, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, आपको सारा कुछ काम निकाल देगा ये, जितना भी ipad निकालता है। बट ipad में क्या है ना कि प्रोसेसिंग बहुत अच्छी है, तो अगर आप वहाँ पे वीडियो एडिटिंग वगैरह पे कंपेयर करने जाओगे तो ये उसके सामने स्टैंड नहीं कर पाएगा। बट जो है बाकी चीज़ों में स्टैंड आउट होता है, ये काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है, काफ़ी अच्छा लुक एंड फील है और सैमसंग की अपडेट्स भी काफ़ी अच्छी हैं, तो वहाँ पे भी आपको कोई इशू नहीं होगा। डेस्क का सपोर्ट मिल जाएगा आपको, तो अगर आप जो है कंप्यूटर के साथ या फिर टीवी के साथ पेयर करना चाहते हैं तो बड़ी स्क्रीन पे आप सब कुछ यूज़ कर सकते हैं, तो बहुत अच्छा टैबलेट है। उसी के अलावा एक टैबलेट और है जो है S6 lite, जो कि आपको छब्बीस हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट पे आता है और वो ऑफर वगैरह के बाद आपको चौबीस हज़ार या तेईस हज़ार का भी देखने को मिल सकता है। तो मैं बोलूँगा अगर आपको सिर्फ कंटेंट कंज्यूम करना है या थोड़ा बहुत फोटो वगैरह एडिट करना है तो आप सैमसंग का S6 lite purchase कर सकते हैं। आपको अगर वीडियो एडिटिंग करनी है, आपको अगर गेमिंग करनी है तो आप ipad परचेज कर सकते हैं। एंड अगर आपको वीडियो एडिटिंग करनी है और जो है गेमिंग करनी है और भी कुछ कुछ काम करना है, कंटेंट कंज्यूम करना है, फोटो एडिट करना है एंड आपको एप्पल का प्रोडक्ट नहीं चाहिए, एंड्रॉइड ही चाहिए, तो आप सैमसंग का S7 FE purchase कर सकते हो बिना किसी दिक्कत। तो मैंने पूरी कोशिश की है आपके सारे डाउट्स क्लियर करने की, और अब मैं जा रहा हूँ दिए भी जलाने क्योंकि दीपावली है आज। तो यार एक बार फिर से शुभ दीपावली। एंड दीपावली के दिन ही मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ और शाम के बज रहे हैं साढ़े पाँच, तो अभी जा कर के दिए वगैरह जलाना है और फिर बहुत सारा काम है। तो हैप्पी दीपावली सभी को फिर से एक बार। अपना ध्यान रखो, अपने आसपास वालों का ध्यान रखो, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो। मैं चलता हूँ, बाय बाय।